नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. बुध का राशि परिवर्तन हो रहा है और बुध देवगुरु बृहस्पति की राशि धनु राशि में आ रहे हैं। अभी तक वो वृश्चिक राशि में थे, लेकिन जैसे ही वो देवगुरु बृहस्पति की राशि में आएँगे तो ग्रहों के राजकुमार बुध के यहाँ आने से 10 दिसंबर 2021 की सुबह छः बजकर पाँच मिनट पर जैसे ही वो प्रवेश करेंगे और 29 दिसंबर 2021 तक बुध यहीं पर रहेंगे। तो क्या मिलने वाला है फल आप सभी बारह राशियों के जीवन में, चलिए जानते हैं विस्तार से। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष वालों, बुध आपके नौवें भाव में आएँगे तो नौकरी और व्यापार दोनों में ही तरक्की कराएँगे। भाग्य का साथ मिलेगा, पारिवारिक जीवन में सुख शांति सौहार्द बना रहेगा। हालाँकि कर्म क्षेत्र में, कार्य क्षेत्र में थोड़ा परिश्रम करना पड़ेगा, लेकिन मेहनत का फल आपको मिलेगा। कुछ नया पाना है तो परिश्रम जरूर करें और बुध का धनु में आना आपके लिए बहुत अच्छा है। मित्रों का साथ भी आपको मिलेगा जिससे आप आगे बढ़ पाएँगे आसानी से। अगर आप लोन वगैरह लेना चाहते हैं तो इस समय आपको आसानी से मिलेगा। वृषभ राशि, आपके लिए बुध का ये गोचर खट्टा मीठा है, क्योंकि शुरुआत में थोड़ी चिंताएँ हैं, थोड़ा तनाव है, थोड़ा क्रोध है, थोड़ा गुस्सा है, चिड़चिड़ापन है, भविष्य को लेकर डर है, ये परेशानी है, लेकिन आप इनसे मुक्त भी हो जाएँगे क्योंकि सूर्य का राशि परिवर्तन होने के बाद चीज़ें बेहतर होंगी। लेकिन अभी आपको अपनी आँखों का ध्यान रखना है, थोड़ा मानसिक कष्ट है और सुखों में कमी होगी। हालाँकि धन की स्थिति सामान्य है, मेहनत से परिश्रम से आप लाभ पा ही लेंगे। घर में किसी के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी समस्या हो सकती है, हालाँकि चिंता मुक्त होने के लिए बस अपने काम को करते रहिए तो अच्छा है। मिथुन राशि, अगर आप पार्टनरशिप में काम करते हैं या फिर लाइफ पार्टनर के लिए ये समय अच्छा है, यानी जीवन में एक नया आपका बड़ा बदलाव आएगा। आप जो भी डिसीजन लेंगे वो आपको बस आगे ले जाएगा। आपका निर्णय लेने की क्षमता बढ़ेगी, नए निर्णय भी ले पाएँगे। बस ये समझ लें कि महत्वपूर्ण कार्य पूरे होंगे। अगर कोई काम लंबे समय से पेंडिंग थे वो पूरा हो जाएगा। आप इस बीच करने का प्रयास करें उनतीस दिसंबर तक, आपको सफलता जरूर मिलेगी। वैसे तो अगर आप अविवाहित हैं तो इसमें रिश्ते की बात हो सकती है, पर क्रोध की अधिकता है, थोड़ा सा परिवार में सामंजस्य आपको बिठाना होगा। हालाँकि धन आ ही जाएगा, ध्यान रखें। कर्क राशि, इस समय शत्रु विरोधी थोड़े से यहाँ पर आपको परेशान कर सकते हैं और थोड़ा सा मानसिक टेंशन भी बढ़ा हुआ है, शारीरिक कष्ट है, इसलिए आप थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें, दुश्मनों पर नज़र बनाए रखें और धन के मामलों में किसी पर भरोसा ना करें तो उत्तम रहेगा।
वैसे स्थानांतरण हो सकता है अगर आप जॉब करते हैं, दौड़ भाग थोड़ा है, व्यस्तता भी है और इसमें यात्रा वगैरह से आपको सफलता तो मिलेगी, लेकिन खर्चों पर कंट्रोल रखें और कहीं भी बड़े इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। जरूरी ना हो तो शेयर मार्केट में मत जाइए, किसी को उधार मत दीजिए। आय तो बढ़ेगा पर खर्चा भी बढ़ रहा है, ध्यान रखें। सिंह राशि, सिंह वालों संतान की तरक्की होगी, शिक्षा में तरक्की होगी, धन आएगा, बिजनेस में लाभ होगा और मानसिक शांति आपकी कायम है, क्योंकि बुध देव आय में वृद्धि कर रहे हैं और बुद्धि में भी निखार लाएंगे। जो लोग कला के क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा वक्त है। आध्यात्मिक विषयों में मन भी लगेगा और इस समय जीवन साथी से छोटे-मोटे विवाद हैं, इसका ध्यान रखना है। धन बढ़ेगा, निर्णय लेने की क्षमता बढ़ेगी, लेकिन नौकरी जो लोग करते हैं या जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बढ़िया वक्त है। बुध देव का गोचर आपके लिए सबसे अच्छा है, तो मेहनत का फल मिलेगा। कन्या राशि, कन्या वालों आपके तो राशि के स्वामी हैं, सुखों में वृद्धि करेंगे और सम्मान भी दिलवाएंगे। बिजनेस अगर आप करते हैं तो तरक्की होगी और इस समय नौकरी में प्रमोशन के साथ संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं, संतान से सुख मिलेगा। अब यहाँ पर इस राशि परिवर्तन का सबसे अच्छा ये है कि इसका लाभ आपको उठाना चाहिए, परिश्रम कीजिए और फल भी मिलेगा। नौकरी प्राप्ति के योग है और सैलरी वगैरह में इंक्रीमेंट हो सकता है, स्थानांतरण का भी समय है। आय बढ़ेगा, भौतिक सुख साधन बढ़ेंगे, व्यवसाय में मान प्रतिष्ठा बढ़ेगा और आय लाभ होने का ये समय बहुत अच्छा है, तो जम के मेहनत कीजिए। तुला राशि, तुला वालों बुध का ये परिवर्तन आपके भाई बहन से सुख प्राप्त होगा आपको और संपत्ति की प्राप्ति होगी। नया कार्य आरंभ करने के भी योग हैं। इस समय धन सुख दोनों ही बढ़ेगा, लेकिन थोड़ा सा भाग दौड़ है, व्यस्तता है, मेहनत जरूर करना होगा। काम का प्रेशर है, पर जिम्मेदारियां आपको थोड़ी सी विचलित करेंगी और परिश्रम का हालांकि लाभ भी मिलेगा। तो शत्रु इसमें आपका, आपके प्रति षड्यंत्र रच सकते हैं, तो शत्रुओं से सावधान रहिएगा और आलस्य आपके बने हुए काम को बिगाड़ेंगे, इसलिए कठोर मेहनत को करना होगा। आलस्य को त्याग दें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। तो धन बढ़ रहा है, इस समय ध्यान रखें, धन का सुख मिलेगा। वृश्चिक राशि, आपके लिए धन भी आएगा, मानसिक रूप से आप जो टेंशन में थे वो समाप्त होगा, लेकिन अपनी आंखों का ध्यान रखिएगा। हालांकि वैवाहिक जीवन में सुख है और आप अगर बिजनेसमैन हैं तो तरक्की होने के योग है। बुध देव चूंकि आपके ही लग्न से निकलकर धन यहाँ पर धनु राशि में जा रहे हैं, तो यकीनन दोनों ही तरह का फल मिलेगा, अच्छा भी और बुरा भी, क्योंकि इनकम तो बढ़ेगा पर कहीं पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो सोच समझ कर कर सकते हैं। और स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा सा अपने ऊपर ध्यान रखें, शत्रुओं से बचकर रहिएगा, वाद विवाद से फंसने के योग हैं, यहाँ से आपको बच निकलना है। धनु राशि, धनु वालों, बुध का ये गोचर आपके मानसिक पीड़ाओं को थोड़ा भड़काएगा। आंखों की समस्या का ध्यान रखें, धन भी आएगा और बिजनेस में लाभ के साथ नौकरी में प्रमोशन होने के भी योग बन रहे हैं। अब बुध देव चूंकि आपके लग्न में आ रहे हैं तो नौकरी प्राप्ति के प्रबल संभावना बनी हुई है। व्यापारियों के लिए अच्छा वक्त है, साथ ही लाभ भी होगा और कंपटीशन की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए बहुत अच्छा वक्त है। बस पढ़ाई पे और फोकस करें। परिवार में सम्मान बढ़ेगा, अपनापन बढ़ेगा और स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि यहाँ लापरवाही आपको आगे चलकर परेशान करेगी। तो यहाँ पर धनु वालों के लिए अच्छा तो है, पर आंखों का ध्यान रखना है, थोड़ा टेंशन है उससे बाहर निकलिए। मकर राशि, थोड़े खर्चे बढ़े हुए हैं, हालांकि नौकरी में प्रमोशन होगा और अगर आप दिमाग का कोई काम करते हैं, दिमाग से यूज करने वाले बौद्धिक कार्य, तो लाभ जरूर होगा। पढ़ाई लिखाई की तरफ थोड़ा सा रुचि बनी हुई है और साथ ही साथ मकर वालों, शुरुआत में तो काम को लेकर थोड़ा प्रेशर दबाव है, परंतु अंत में इसी प्रेशर का आपको बेनिफिट मिलेगा, धन बढ़ेगा और इस समय सफलता पूरी तरह मिलेगी। जो खासकर विद्यार्थी अनावश्यक चिंताओं से खुद को दूर रखने का प्रयास करें तो ज़्यादा अच्छा है। कहने का तात्पर्य, शुरुआत में ज़्यादा टेंशन है, दस दिसंबर से लेकर करीब पंद्रह सोलह दिसंबर तक, इसके बाद चीज़ें धीरे धीरे आपके पक्ष में आ जाएगी। कुंभ राशि, आपके लिए बुध का ये परिवर्तन धन आने के स्रोत को बढ़ाएगा, व्यापार में तरक्की देगा, निर्णय लेने की क्षमता मजबूत करेगा और सुखों में वृद्धि करने के भी प्रबल संभावना यहाँ पर बनी हुई है। तो कुंभ वालों, किसी भी क्षेत्र में आप काम करते हो पर लाभ जरूर होगा, चाहे वो स्वास्थ्य को लेकर हो या धन को लेकर हो। बस भविष्य की चिंता थोड़ी सी परेशान करेगी, ऐसे में ध्यान करें, योगा करें, क्योंकि बेवजह चिंता भी ज़्यादा सही नहीं है। तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है और ये वक्त बढ़िया है, तो इसका फ़ायदा तो आपको उठाना ही चाहिए। मीन राशि, नया कार्य कर सकते हैं, नया व्यापार आरंभ कर सकते हैं, धन भी आएगा, संपत्ति भी बढ़ेगा और दाम्पत्य जीवन में सुख भी बढ़ता दिखता है। जो लोग जॉब की तलाश में हैं, मनचाही नौकरी प्राप्त होने के योग है, प्रमोशन होगा और जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए समय बहुत अच्छा है। ऑफिस में आपके काम की तारीफ होगी और शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हैं तो भी बहुत अच्छा वक्त है। खासकर जो विद्यार्थी हैं, परिश्रम का फल मिलेगा, भाग्य का साथ मिलेगा और आप उन्नति की ओर चले जाएंगे। कहने का तात्पर्य, बुध आपके लिए बढ़िया है। इस समय आप सलाह लेकर एक पन्ना पहन सकते हैं या फिर आप ओम बुम बुधाय नमः का जप करें तो उत्तम रहेगा। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।